हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है सभी लोग बहुत ही शानदार होंगे, लाजवाब होंगे और अपनी तैयारी कर रहे होंगे। सबसे ज़्यादा बार बार एक क्वेश्चन आ रहा है कि सर CTET का नोटिफिकेशन कब आएगा, आएगा या फिर नहीं आएगा, एग्जाम दिसंबर में होगा या फिर नहीं होगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो आप जो आप लोग पूछ रहे हैं, ये चीज़ अभी तक किसी को भी नहीं पता है। अगर कोई टीचर आपको बता भी रहा है तो सिर्फ संभावनाएँ ही मतलब बताई जा रही हैं कि एग्जाम दिसंबर में होगा या फिर नहीं होगा, क्योंकि जब तक कोई नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है, जब तक कोई भी कुछ कोई भी जो है मतलब सौ परसेंट नहीं बता सकता एग्जाम होगा दिसंबर में या फिर नहीं होगा। लेकिन जो हम लोगों के हाथ में वो है सिर्फ तैयारी करना, अच्छी तरीके से तैयारी कर लीजिए। जब भी एग्जाम होगा, दिसंबर में होगा, जनवरी में होगा, फरवरी में होगा, एक बार में CTET आप अपना निकाल सकते हैं। अन्यथा अगर आप सही से तैयारी नहीं करेंगे, सही से नहीं पढ़ेंगे और इन्हीं चीज़ों में आप उलझे रहेंगे कब नोटिफिकेशन आएगी, कब फॉर्म ऑनलाइन किए जाएंगे, क्या करना है क्या नहीं करना है, तो नोटिफिकेशन भी आएगी, फॉर्म ऑनलाइन भी किए जाएंगे, एग्जाम भी होगा, लेकिन आप एग्जाम नहीं निकाल पाएंगे जब तक आप पढ़ाई नहीं करेंगे। तो चलिए आज की जो हमारी क्लास रहने वाली है वो है CTET से संबंधित HINDI PEDAGOGY की। यहाँ से आते हैं पंद्रह क्वेश्चंस और पंद्रह आते हैं आपके पैसे से। आपको पता ही है हम लोग अपनी एक या दो क्लासें कर चुके हैं गद्यांश और पद्यांश से संबंधित। अगर आपने नहीं देखी तो जरूर देखिएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चंस वहाँ से बनते हैं गद्यांश और पद्यांश से। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। HINDI PEDAGOGY आज की क्लास में हम लोग पंद्रह क्वेश्चन करने वाले हैं और पंद्रह क्वेश्चन आप लोग बताइएगा कि आप कितने सही कर पा रहे हैं पंद्रह में से और कितने आपके गलत हुए हैं। तो आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है वह है, प्राथमिक स्तर पर कौन सी गतिविधि बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति के विकास में सबसे कम प्रभावी है? आपको क्या बताना है, सबसे कम प्रभावी है। तो चलिए फटाफट आंसर करिएगा सभी लोग। एक से लेकर के पाँच तक का जो स्तर होता है, जो क्लासें होती हैं उनको कहते हैं प्राथमिक स्तर। तो कक्षा एक से जो पाँच तक की क्लासें होती हैं उनमें गतिविधि की मौखिक अभिव्यक्ति के विकास में सबसे कम प्रभावी इनमें से कौन सा ऑप्शन रहने वाला, आपको ये बताना है। मौखिक का मतलब होता है कि आपने बच्चों को कोई कहानी ऐसे ही पढ़ा दी, लिखवाया नहीं, उसके बारे में ऐसे ही कुछ बता दिया। तो सबसे कम प्रभावी तरीका कौन सा है मौखिक बातचीत करने का? पहला ऑप्शन है घटना का वर्णन कर देना। आप कहीं रास्ते में आ रहे थे, आपके सामने कोई घटना घटित हो गई, आपने क्लास में आकर के बच्चों को बता दिया। दूसरा ऑप्शन लिखा है कहानी को शब्द साथ दोहराना। आपने कोई पाठ पढ़ाया और बच्चों को बोल दिया कि आप लोग हमारे साथ में दोहराते हुए चलिएगा। या फिर तीसरा ऑप्शन लिखा है कहानी को अपनी भाषा में कहना। फिर आपने बच्चों को कोई कहानी बता दी और बच्चों ने क्या किया, अपनी अपनी भाषा में कहानी को कहा है। या फिर चौथा ऑप्शन लिखा है चित्र दिखाकर कहानी लिखवाना। तो इन चारों में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो सबसे कम प्रभावी रहने वाला है? सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर वन का। उम्मीद है सभी लोगों ने कर भी लिया होगा। कहानी को शब्द साथ दोहराना इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। क्या हो जाएगा? कहानी को ज्यों का त्यों दोहरा देना, जैसे आपने पढ़ाया वैसे ही बच्चों ने दोहरा दिया। तो सबसे कम प्रभावी तरीके के बारे में बात की जा रही थी। तो जो सबसे कम प्रभावी तरीका इन चारों ऑप्शनों में है वो हो जाएगा कहानी को शब्द सा दोहराना। उम्मीद है सभी लोगों ने इसका सही आंसर कर लिया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, question number two. Hindi pedagogy के क्वेश्चंस जो होते हैं थोड़े से मुश्किल होते हैं, क्योंकि कभी-कभी चारों के चारों ऑप्शन जो है पॉजिटिव पूछे जाते हैं, उनमें से सबसे बेस्ट ऑप्शन आपको निकालना होता है, बस वहीं पर दिक्कत हो जाती है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग करेंगे।
मुहावरे और लोकोक्तियों के प्रयोग के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है? जो हमारे मुहावरे और लोकोक्तियाँ होती हैं, अपने पढ़े भी होंगे कई सारे मुहावरे, जैसे कि नाच ना आवे आंगन टेढ़ा, नौ दो ग्यारह होना, ये सब क्या है, मुहावरे हैं। तो बताइए मुहावरे और लोकोक्तियों के प्रयोग के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पहला लिखा है ये भाषा का अनिवार्य हिस्सा है। क्या ये जो हमारे मुहावरे और लोकोक्तियाँ होती हैं भाषा का अनिवार्य हिस्सा होती हैं या फिर नहीं होती हैं? ध्यान दीजिएगा आप लोग सभी लोग। दूसरा ऑप्शन लिखा है ये भाषा प्रयोग को प्रभावी बनाते हैं। मुहावरे जो होते हैं, हमारी भाषा होती है, बोलचाल की शैली होती है, उसको प्रभावी बनाते हैं। तीसरा ऑप्शन लिखा है ये भाषा को नियंत्रित करते हैं। अगर हम कहीं पर अपनी बातचीत को कर रहे हैं तो अगर हम मुहावरे का प्रयोग करते हैं, लोकोक्तियों का प्रयोग करते हैं, तो क्या उसके माध्यम से हमारी भाषा नियंत्रित होती है या फिर नहीं होती है? चौथा ऑप्शन लिखा है भाषा का अलंकरण करते हैं या फिर इनका कार्य भाषा का अलंकरण करना। तो इन चारों ऑप्शनों में से जो बिल्कुल सही है आंसर इसका है वो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि बी। ये भाषा को कैसा बनाते हैं, प्रभावी बनाते हैं। अगर आप अपनी बात कहीं पर रख रहे हैं और साथ साथ में आप उनमें मुहावरे शामिल कर दे रहे हैं, आपकी भाषा कैसी हो जाती है, बहुत ही प्रभावी हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया था इस क्वेश्चन के लिए उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद है सभी लोगों ने ऑप्शन नंबर बी ही किया होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री सभी लोग पढ़ेंगे और आंसर करेंगे एक बार। लिखा है नीता ने सभी बच्चों को एक अनुच्छेद यानी कि एक पैराग्राफ यानी जो हमारा गद्यांश और पद्यांश होता है उसी को यहाँ पे लिखा गया है अनुच्छेद। नीता ने सभी बच्चों को एक अनुच्छेद दिया जिसमें प्रत्येक पांचवें शब्द की जगह रिक्त स्थान था जिसे बच्चों को भरना था। नीता ने किसका प्रयोग किया, आपको यह बताना है। मान लीजिए कोई पैसेज लिखा हुआ है, उसमें पाँच यानी कि चार शब्दों के बाद में डॉट डॉट का निशान बनकर आ रहा है, तो नीता ने किसका प्रयोग किया आपको यह बताना है। पहला लिखा है पठन परीक्षण का, दूसरा लिखा है लेखन परीक्षण का, तीसरा ऑप्शन लिखा है व्याकरण परीक्षण का, जबकि चौथा ऑप्शन लिखा है क्लोज परीक्षण का। तो सभी लोग आंसर करेंगे एक बार कि नीता ने एक क्या किया है, सभी बच्चों को एक अनुच्छेद दिया यानी कि एक पैसेज दिया है जिसमें प्रत्येक चौथे स्थान के बाद में पांचवा जो शब्द था वहाँ पर रिक्त स्थान था, तो बच्चों को वो रिक्त स्थान भरना था। नीता ने किसका प्रयोग किया है, तो ऑप्शन नंबर डी जिन लोगों ने किया होगा उनका सबका बिल्कुल सही होगा। नीता ने प्रयोग किया है क्लोज परीक्षण का। किसका किया है, क्लोज परीक्षण का प्रयोग किया है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। कई सारे लोगों ने यहाँ पर पठन या फिर लेखन परीक्षण कर लिया होगा, तो पठन और लेखन परीक्षण यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका क्लोज परीक्षण। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर डी किया था क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए, उन्हीं का बिल्कुल सही यहाँ पर हो जाएगा। आप लोग उम्मीद है सभी लोग अपने क्वेश्चन नोट करते चलेंगे कितने आप सही कर पा रहे हैं, क्योंकि लास्ट में आप लोग बताइएगा जरूर कि आपने आज की हमारी इस क्लास से कितने क्वेश्चन सही सही कर लिए थे। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फोर लिखा है, बच्चों में डॉट डॉट और डॉट डॉट के माध्यम से लेखन कौशल का विकास किया जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग आराम से पढ़िए और आंसर करिए एक बार। बच्चों में डॉट डॉट और डॉट डॉट के माध्यम से लेखन कौशल का विकास किया जाता है। पहला ऑप्शन आपका रेखांकन और चित्रांकन, दूसरा ऑप्शन है चित्रांकन और लिपि चिन्हों, जबकि तीसरा ऑप्शन है रेखांकन और लिपि चिन्हों, जबकि चौथा ऑप्शन है लिपि चिन्हों और अक्षर बनावट। तो आंसर करिए एक बार सभी लोग, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का।
सभी लोग यहाँ पर ये सारे ऑप्शन को रख के देखिए, एक बार चेक करिए। लिखा है बच्चों में, पहला ऑप्शन देखिए लिखा है रेखांकन और चित्रांकन के माध्यम से लेखन कौशल का विकास किया जा सकता है। पहला ऑप्शन थोड़ा बहुत सही लग रहा है, लेकिन बी देखते हैं, लिखा है बच्चों में चित्रांकन और लिपि चिन्हों के माध्यम से लेखन कौशल का विकास किया जा सकता है। जबकि सी लिखा है रेखांकन और लिपि चिन्हों, जबकि डी लिखा है लिपि चिन्हों और अक्षर बनावट। तो इन सब में देखा जाए तो ऑप्शन नंबर इसका ए किया है क्वेश्चन नंबर फोर के लिए, उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर? बच्चों में रेखांकन व चित्रांकन, क्या हो जाएगा? रेखांकन और चित्रांकन के माध्यम से लेखन कौशल का विकास किया जा सकता है। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर ए कर लिया था उनका सबका बिल्कुल सही है। बाकी के जो ऑप्शन हैं वो इसमें गलत हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव सभी लोग करिएगा एक बार। लिखा है मुदिता अक्सर शाह को जो है शाह बोल देती है, तो मुदिता की भाषा शिक्षिका के रूप में आप इस स्थिति के बारे में क्या कहेंगे? एक लड़की है जिसका नाम है मुदिता, वो अक्सर शाह को जो है वो क्या बोलती है? सा बोलती है, शाह को सा बोलती है। तो मुदिता की भाषा शिक्षिका के रूप में आप इस स्थिति के बारे में क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन लिखा है भाषागत त्रुटि का होना, क्या ये जो शाह को शाह बोल रही है कैसी त्रुटि है, भाषागत है, या फिर क्षेत्रीय भाषा का प्रभाव होना, या फिर भाषागत ज्ञान का अभाव होना, या फिर भाषा प्रयोग में लापरवाही करना। तो लापरवाही बच्चा कभी भी नहीं कर सकता। अगर बच्चा किसी चीज़ का गलत उच्चारण कर रहा है, गलत आंसर दे रहा है, तो इसमें टीचर की ही लापरवाही मानी जाएगी, बच्चे की नहीं मानी जाएगी। भाषागत ज्ञान का अभाव भी यहाँ पे नहीं हो रहा है। अब बताइए ए और बी में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? क्या वो भाषागत त्रुटि कर रही है या फिर क्षेत्रीय भाषा का प्रभाव है इसमें? तो यहाँ पे जो सबसे सही आंसर था इन चारों में वो ऑप्शन नंबर बी था, क्षेत्रीय भाषा का प्रभाव है, जो वह शाह को क्या बोल रही है, सा बोल रही है। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। आज क्लास में पंद्रह क्वेश्चन है, सारे के सारे क्वेश्चन है रिपीटेड, यानी कि कई बार आपके CTET के एग्जाम में पूछे गए हैं और यहाँ से ही क्वेश्चन बनने की संभावना है। फिर से एक से आपको दो क्वेश्चन इसी प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे। आपके एग्जाम में हो सकता है कि लैंग्वेज थोड़ी बहुत आगे पीछे कर दी जाए। इस क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग, क्वेश्चन पढ़िए और आंसर कर दीजिए। सही आंसर क्या रहने वाला है? देखिए क्वेश्चन लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों की भाषा क्षमता के विकास में सर्वाधिक सहायक है? भाषा क्षमता के विकास में सबसे ज़्यादा सहायक है, आपको ये बताना है। तो सभी लोग आंसर करेंगे एक बार क्वेश्चन नंबर छः का। निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा प्रश्न है जो बच्चों की भाषा क्षमता के विकास में सबसे ज़्यादा सहायक है? देखिए पहला ऑप्शन लिखा है डाल डाल का उपयोग करते हुए वाक्य बनाओ। आप लोग समझ रहे हैं कि डाल डाल का प्रयोग करके वाक्य बनाना है तो बच्चे कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, भाषा क्षमता का सबसे ज़्यादा विकास होगा या फिर नहीं होगा, आंसर आपको देना है। सारे के सारे ऑप्शन है पॉजिटिव। देखिए दूसरा लिखा है तितली कली के पास कब गई होगी और क्यों गई होगी। तीसरा ऑप्शन लिखा है तितली और कली ने क्या खेल खेला? ये वन वर्ड आंसर है। क्या खेल खेला आपने बता दिया, लुका छिपी खेला। उसके बाद में देखिए डी लिखा है तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सी है? हिंदी की है, इंग्लिश की है, मैथ की है, साइंस की है। वन वर्ड आंसर है तो ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। अब आपको बताना है वन और टू यानी कि ए और बी में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा जो प्रभावी है उसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तितली कली के पास कब गई होगी और क्यों गई होगी, यहाँ पे सबसे ज़्यादा सोचना है और सबसे ज़्यादा समझना है। तो ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने कर लिया उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छः के लिए। उम्मीद है सभी लोगों ने इसका ऑप्शन नंबर बी ही किया होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सेवन। सभी लोग पढ़िए और आंसर करिए। सामाजिक अंतःक्रिया की अवधारणा डॉट डॉट से संबंधित है। स्किनर से है, प्याजे से है, चामस्की से या फिर वाइगोत्स्की से है। सामाजिक अंतःक्रिया की बात कौन करता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सीडीपी में हम इस प्रकार के क्वेश्चन कर चुके हैं और अभी भी जो हमारी सीरीज चल रही है आपकी, आपको पता होना चाहिए कि हम लोग अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज कर रहे हैं। जो आपके ऑनलाइन क्वेश्चन पूछे गए थे, एक क्लास हो चुकी है। सोलह दिसंबर की क्लास के सारे के सारे क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं सीडीपी के। जिन लोगों ने नहीं देखा जरूर देखिएगा जा करके। एक क्लास हो चुकी है सोलह दिसंबर के तीस के तीस क्वेश्चन सीडीपी के हम लोग इसमें कर चुके हैं। अब हम लोग करेंगे जो आपकी अगली शिफ्ट हुई थी उसके तीस के तीस क्वेश्चन सीडीपी के। तो यहाँ से आपको बहुत फायदा होगा जो हमारी सीरीजें चल रही हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर सभी लोग बताइए क्या हो जाएगा। उम्मीद है सभी लोगों ने कर भी लिया होगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर है वाइगोत्स्की। सामाजिक अंतःक्रिया की बात कौन करता है? वाइगोत्स्की करते हैं। आपको पता है स्किनर, प्याजे और चामस्की नहीं होगा, तो आपके पास बच कौन सा गया? वाइगोत्स्की बच गया था और यही करते हैं सामाजिक अंतःक्रिया की बात। तो उम्मीद है सबसे आपको अच्छा क्वेश्चन लगा होगा ये, क्योंकि बहुत ही आसान क्वेश्चन था और आप लोगों ने आराम से कर लिया होगा देखते ही देखते। अगला क्वेश्चन आप लोग करिए और सही आंसर क्या है बताइएगा। लिखा है स्किनर ने भाषा सीखने की प्रक्रिया में डॉट डॉट पर सर्वाधिक बल दिया। स्किनर ने भाषा की सीखने की प्रक्रिया पर डॉट डॉट पर सर्वाधिक बल दिया। पहला ऑप्शन लिखा अंतःक्रिया पर, दूसरा ऑप्शन है अनुकरण पर, तीसरा ऑप्शन है भाषा अर्जन क्षमता पर, जबकि चौथा ऑप्शन है सृजनात्मकता पर। तो सभी लोग बताइए कौन सा आंसर सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आठ के लिए। क्वेश्चन नंबर आठ का बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। अंतःक्रिया जो है वो आपको पता होना चाहिए, अंतःक्रिया पर बल किसने दिया था? वाइगोत्स्की ने दिया था, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका नहीं होगा। अगर हम बात करें यहाँ पर अनुकरण की, तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। स्किनर ने भाषा सीखने की प्रक्रिया में अनुकरण पर सर्वाधिक बल दिया है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया उनका बिल्कुल सही हो गया। ऑप्शन नंबर सी देखिए लिखा है भाषा अर्जन क्षमता, तो भाषा अर्जन की क्षमता पर बल किसने दिया था आपको पता होना चाहिए, चामस्की ने दिया था। ऑप्शन नंबर डी लिखा है सृजनात्मकता, तो इसके ऊपर विशेष बल मतलब कि किसी ने नहीं दिया है। ऑप्शन नंबर ए आपको पता ही चल गया वाइगोत्स्की है, ऑप्शन नंबर बी में स्किनर, ऑप्शन नंबर सी में चामस्की आएंगे। चलते अपने अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर नौ पर। क्वेश्चन नंबर नौ का सभी लोग आंसर करिए। लिखा है बच्चों की भाषाई क्षमताओं के आकलन के लिए डॉट डॉट सर्वाधिक सहायक है। सभी लोग आंसर करिए। बच्चे की अगर भाषा की क्षमता का आकलन हमें करना है तो उसके लिए सर्वाधिक सहायक क्या हो जाएगा।
पहला ऑप्शन लिखा है बच्चों की परस्पर अनौपचारिक बातचीत, दूसरा ऑप्शन लिखा है बच्चों की कक्षा में औपचारिक बातचीत, जबकि तीसरा ऑप्शन लिखा है बच्चों और शिक्षक की परस्पर औपचारिक बातचीत, जबकि चौथा ऑप्शन लिखा है बच्चों का शिक्षक द्वारा प्रदत्त अभ्यास कार्य करना। आपको बताना क्या था कि बच्चे की भाषा की क्षमता का अगर आप आकलन के लिए सबसे ज़्यादा सहायक क्या है, तो क्वेश्चन नंबर नौ के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए, सबसे ज़्यादा सहायक है बच्चे की परस्पर अनौपचारिक बातचीत। ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने किया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नौ के लिए। सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है, बच्चे की परस्पर अनौपचारिक बातचीत। उम्मीद है सभी लोगों ने इसका सही आंसर कर लिया होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर दस। कई सारे क्वेश्चन आपको हार्ड भी लग सकते हैं क्योंकि HINDI PEDAGOGY में बहुत लोगों के क्वेश्चन कई सारे गलत हो जाते हैं क्योंकि थोड़ी सी हार्ड आती हैं, कई सारे क्वेश्चन घुमा घुमू के पूछे जाते हैं और जहाँ पर रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन आते हैं वहाँ पर थोड़ा सा कठिन हो जाता है क्योंकि सारे के सारे आंसर एक जैसे ही होते हैं, थोड़ा सा अंतर होता है बस। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग करिए, एक बार पढ़िए। क्वेश्चन लिखा है, लिखा है कौन सा प्रश्न कक्षा में बहुभाषिकता को प्रेषित करता है। सभी लोग आंसर बताइए, ऐसा कौन सा प्रश्न है इन चारों में से जो कक्षा में बहुभाषिकता को पोषित करता है। पहला ऑप्शन लिखा है एक अच्छी लगने वाली महक को क्या कहेंगे। एक अच्छी लगने वाली महक को हम क्या कहेंगे, क्या ये बहुभाषिकता को पोषित कर रहा है, क्या इसमें बहुत सारी भाषाओं का प्रयोग हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है। दूसरा ऑप्शन लिखा है बुरी लगने वाली महक को क्या कहेंगे। अच्छी लगने वाली महक को सुगंध कहते हैं और बुरी लगने वाले को क्या कहते हैं, दुर्गंध कहते हैं। जबकि तीसरा ऑप्शन लिखा है तुम्हारे घर में किस किस की महक आती है। और चौथा ऑप्शन लिखा है फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। अगर आपकी क्लास में तीस बच्चे बैठे हैं और आपने उनसे बोल दिया कि जितने भी बच्चे हैं सभी लोग अपनी अपनी भाषा में फूलों के नाम लिख करके लाएंगे, चार फूल बता दिए, गेंदा, गुलाब, गुलमोहर, गुड़हल, तो उनको अपनी अपनी भाषा में लिख करके लाना है। हो सकता है किसी की भाषा में गुलाब को और कुछ बोलते हैं, गुड़हल को और कुछ बोलते हों। तो जब आप उनकी कॉपियों को चेक करेंगे तो आपको कई सारी भाषाएं देखने को मिल जाएंगी। कहने का यहाँ पर मतलब ये हो गया कि बहुभाषिकता को पोषित करता है सबसे ज़्यादा फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इनमें आपको कई सारी भाषाएं देखने को मिल जाएंगी। जब सभी बालक लिख करके लाएंगे, तीस बालक जैसे आपकी क्लास के हैं, तो हो सकता है आपको कई सारे फूलों के डबल नाम देखने को मिल जाएँ। तो ऑप्शन नंबर डी जिन लोगों ने किया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस के लिए। अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर ग्यारह लिखा है इस कहानी में पहाड़ी घाटी शब्दों का उपयोग हुआ है, पहाड़ी क्षेत्रों से जुड़े हुए और शब्द सोच कर लिखो, यह अभ्यास प्रश्न डॉट डॉट का उदाहरण है। आपको बताना है, सभी लोग आंसर करेंगे एक बार, क्या सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे जो है उदाहरण हो जाएगा, यहाँ पे उदाहरण पूछा जा रहा है, उदाहरण क्या उदाहरण है। देखिए पहला ऑप्शन लिखा है संदर्भ में व्याकरण, दूसरा ऑप्शन लिखा है शब्द भंडार में विकास, तीसरा ऑप्शन लिखा है शब्दकोश में विकास, जबकि चौथा ऑप्शन लिखा है पर्यायवाची शब्दों से परिचय। कहने का मतलब है क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपने बच्चों को एक ऐसी कहानी बताई जिसमें कई सारी पहाड़ी और घाटियों का वर्णन था, आपने उनसे बोल दिया, अब आपको बताना है कि वहाँ पर और कौन-कौन सी चीज़ें हो सकती हैं पहाड़ पर या फिर घाटियों में, ये यहाँ पर पूछ रहा है। तो आपको यह बताना है यह अभ्यास प्रश्न डॉट डॉट का उदाहरण है। जब आपने बच्चों से पूछा है कि आप यह बताइए कि पहाड़ी पर ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हो सकती हैं, तो यह किस चीज़ का उदाहरण है, संदर्भ में व्याकरण का है या फिर शब्द भंडार में विकास करने का है या फिर शब्दकोश में विकास करने का या फिर पर्यायवाची शब्दों में या फिर पर्यायवाची शब्दों से परिचय करवाने का है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह के लिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, संदर्भ में व्याकरण का है। आपने उनको एक कहानी पढ़ाई, फिर आपने उनसे पूछ लिया कि आप बताइए कि इनमें से संज्ञा कितने थे, सर्वनाम कितने थे, तो ये सब क्या है, ये सब संदर्भ में व्याकरण के आते हैं। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर एक किया था उनका सबका बिल्कुल सही है। आपने कहानी उनको एक सुना दी, उसके बाद में आप पूछ रहे हैं कि आप बताइए पहाड़ी पर कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने कर लिया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर बारह पढ़िएगा और आंसर करिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लिखा है शिक्षण प्रक्रिया को रुचिकर बनाने में डॉट डॉट शिक्षण सामग्री सहायक होती है। ऐसी कौन सी शिक्षण सामग्री है इन चारों ऑप्शनों में से जो कि शिक्षण प्रक्रिया को रुचिकर बनाने में सबसे ज़्यादा सहायक हो सकती है? पहला ऑप्शन आपका है ऑडियो और वीडियो, दूसरा ऑप्शन है वैविध्यपूर्ण और जबकि तीसरा ऑप्शन है वीडियो परक, चौथा ऑप्शन है पत्र और पत्रिकाएं। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर बारह के लिए। क्वेश्चन नंबर बारह का सभी लोग देखिए, क्या ऑडियो और वीडियो से पढ़ाना शिक्षण प्रक्रिया को सबसे ज़्यादा रुचकर बना सकता है या फिर नहीं बना सकता है? क्या वैविध्यपूर्ण का मतलब क्या होता है? अलग अलग तरीके से पढ़ाना। आप अपनी क्लास में पढ़ाने गए, बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं तो आपने दूसरे माध्यम से समझाया, दूसरे से नहीं समझ पा रहे हैं तो आपने एग्जाम्पल देकर समझाया, बच्चा नहीं समझ पा रहा है तो आपने उसी लेसन को उसके जीवन के साथ, दिनचर्या के साथ में जोड़ के उनको पढ़ाया। तो जो सबसे सही आंसर इस क्वेश्चन का है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? वैविध्यपूर्ण हो जाएगा, वैविध्यपूर्ण। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया था, यानी कई सारे तरीकों से पढ़ाना, अलग अलग तरीके से पढ़ाना, इसका सही आंसर है वैविध्यपूर्ण। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी कर लिया सही आंसर हो गया। बाकी ऑडियो और वीडियो वाला ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के लिए इसका आंसर सही नहीं माना गया है, क्योंकि आंसर की में भी ये आपका जो एनसीईआरटी ने माना है वो ऑप्शन नंबर बी ही माना है। शिक्षण प्रक्रिया को रुचकर बनाने में सबसे ज़्यादा जो है सहायक है वैविध्यपूर्ण तरीका। आप अलग अलग तरीके से बना, अगर बच्चे को पढ़ा रहे हैं, एग्जाम्पल बता रहे हैं, कहानी बता रहे हैं किसी पाठ को समझाने के लिए, तो सबसे अच्छा तरीका यही है ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर तेरह है, सभी लोग पढ़िए और आंसर करिए। लिखा है प्राथमिक स्तर पर भाषाई क्षमताओं का विकास डॉट डॉट है और साहित्य डॉट डॉट है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके कई सारे गलत हो जाते हैं एग्जाम में, और यहाँ पे बताइए सही आंसर क्या रहने वाला है इस क्वेश्चन का। फटाफट आंसर करेंगे सभी लोग। प्राथमिक स्तर यानी क्लास वन से लेकर के क्लास फाइव तक भाषाई क्षमताओं का विकास डॉट डॉट है और साहित्य डॉट डॉट है, आपको ये बताना है। पहला ऑप्शन लिखा है साधन और साध्य। साधन का मतलब होता है एक माध्यम, किसी चीज़ का माध्यम बन जाना, और साध्य का मतलब होता है उद्देश्य। आप बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। पहला ऑप्शन है साधन साथ, दूसरा है साध्य और उद्देश्य, तीसरा है साध्य और साधना, चौथा ऑप्शन है उद्देश्य और साध्य। आपने देखा होगा कि साध्य सब में आ रहा है, यानी कि साध्य तो आपका आना ही आना है, लेकिन दूसरा कौन सा रहने वाला है तो आपको यह बताना है। आगे क्या रहेगा, प्राथमिक स्तर पर भाषाई क्षमताओं का विकास साधन है और साहित्य क्या है, साध्य है, या फिर विकास क्या है, साध्य है और साहित्य उद्देश्य है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, साध्य और साधन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्राथमिक स्तर पर भाषाई क्षमताओं का विकास साध्य है और साहित्य क्या है, साधन है। ऑप्शन नंबर सी जिन लोगों ने कर लिया है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद है सभी लोगों ने कर लिया होगा। तो अगर आप लोगों ने कर लिया है तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर चौदह पर। सभी लोग पढ़िए और आंसर करिए एक बार। लिखा है प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। आपको निगेटिव आंसर निकालना था यहाँ पर। प्राथमिक स्तर यानी क्लास वन से लेकर के फाइव तक भाषा शिक्षण का इनमें से कौन सा उद्देश्य नहीं है। पहला ऑप्शन लिखा है अपने द्वारा कही गई बात की तार्किक पुष्ट करना। आपने किसी चीज़ को बच्चों को बताया, उसके बाद में आपने उसी बात की पुष्ट कर दी उदाहरण के माध्यम से, कहानी के माध्यम से, तो ये तो पॉजिटिव तरीका यहाँ पे पूछा गया है, नहीं है उद्देश्य, ये तो हो नहीं सकता। दूसरा लिखा है भाषा का सृजनशील एवं कल्पनाशील प्रयोग करना, ये भी नहीं होगा, ये भी पॉजिटिव में आ रहा है। तीसरा लिखा है रचनाओं के माध्यम से विभिन्न विषयों में जुड़ना, तो ये भी नहीं होगा। रचनाओं के माध्यम से आप किसी विषय के साथ जुड़ रहे हैं तो पॉजिटिव तरीका था। ऑप्शन नंबर डी है भाषा संबंधी व्याकरण को पूर्णतः कंठस्थ करना, कंठस्थ करवाना, रट्टा मरवा देना, ये सब निगेटिव वे में आते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। हमसे यही पूछा गया है कि कौन सा उद्देश्य नहीं है भाषा शिक्षण का, तो ऑप्शन नंबर डी ही नहीं है कि भाषा संबंधी व्याकरण को आपने उनको रट्टा मरवा दिया, कंठस्थ करवा दिया, तो ये उद्देश्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। जहाँ पे कंठस्थ करवाना, याद करवा देना, रटवा देना, ये सब आंसर में लिखे होते हैं तो वहाँ पे निगेटिव आंसर हो जाता है, और निगेटिव यहाँ पे क्वेश्चन भी था, शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर डी किया है सही आंसर कर लिया है। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कक्षा में भाषा की डॉट डॉट के प्रति डॉट डॉट बनकर उसका उपयोग भाषा शिक्षण में करना चाहिए। इस प्रकार के क्वेश्चन कई सारे आपके एग्जाम में आते हैं और आपको थोड़े से कठिन भी लगते होंगे क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शन एक जैसे लगते हैं तो समझ में नहीं आता हमें क्या भरना है, लेकिन आप इसमें आराम से भर सकते हैं। सभी लोग पढ़िए। लिखा है कक्षा में भाषा की, अब यहाँ पे भर के हमें देखना है हमें यहाँ पे क्या हो सकता है। पहला ऑप्शन देखते हैं विविधता के प्रति विद्वान, तो विद्वान बन नहीं रहा है तो ऑप्शन नंबर ए वाला कट गया। दूसरा देखिए लिखा है कक्षा में भाषा की विविधता के प्रति संवेदनशील, ऑप्शन नंबर बी हो सकता है, लेकिन सी देखते हैं लिखा है कक्षा में भाषा की संवेदनशीलता के प्रति कठोर, तो यहाँ पर संवेदनशीलता पहले ही आ गया, तो ऑप्शन नंबर सी भी आपका कट जाएगा। डी देखिए लिखा है कक्षा में भाषा की एक रूपता के प्रति संवेदनशील, तो यहाँ पर एक रूपता भी नहीं होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, कक्षा में भाषा की विविधता के प्रति संवेदनशील बनकर उसका उपयोग भाषा शिक्षण में करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगर आप एक भाषा के शिक्षक हैं तो आपकी कक्षा में भाषा में कई सारी विविधताएं हो सकती हैं। छोटे छोटे बालक जहाँ से आते हैं लोकल परिवेश की भाषाएं बोलते हैं, तो आपको उनकी भाषा को संवेदनशील बनकर उनका उपयोग भाषा शिक्षण में करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया था इस क्वेश्चन का, उन सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बाकी सभी का गलत हो जाएगा। तो आप लोग बताइएगा कमेंट करके आज की इस क्लास से आपके कितने क्वेश्चन सही निकले पंद्रह में से, और आपको हमारी क्लास कैसी लगी। क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अगर आपको हमारी इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आपको हमारा Masters adda the Learning App, ये देखिए, इसको डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको जितने भी आपके प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, हिंदी का अगर आपको करना है, मान लीजिए हिंदी के गद्यांश और पद्यांश अगर आपको करने हैं तो इन्हीं पेपरों में सबके सब मिल जाएंगे जो हमारे ऐप के ऊपर पड़े हुए हैं। और आपको यहाँ पर एन सी ई आर टी अगर बुक पढ़नी है, मान लीजिए कक्षा छः सात की साइंस पढ़नी है, हिस्ट्री पढ़नी है, तो यहाँ पर सारी की सारी बुक आपको एक जगह पर मिल जाएंगी। और जिन लोगों को आवश्यकता है नोट्स खरीदने की तो आपको सौ सौ रुपये में नोट्स भी यहाँ पर मिल जाएंगे हर एक सब्जेक्ट के। तो चलिए आप लोगों को मिलेंगे अगली क्लास में, जब तक आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद, बाय बाय।